Hello dear future officer, स्वागत है आप सभी का OnlyIAS के Current Affairs पे बेस्ड एमसीक्यूज में फॉर the target Prelims 2021। आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं OnlyIAS नथिंग एल्स, जिस पे आपको यूपीएससी और state PCS, UP PCS, MP PSC, RS वगैरह से रिलेटेड मटेरियल गाइडेंस सब मिलेगा। तो चैनल का नाम है OnlyIAS नथिंग एल्स, ठीक है। पहला हमारा क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन दिया हुआ है कि अभी हाल ही में यूनियन Environment मिनिस्ट्री ने एक प्रोग्राम लॉन्च किया है बीम्स। ये बीम्स क्या है? कोई सोलर स्ट्रीट का लैम्प प्रोग्राम है, टाइगर्स को ट्रैकिंग करने के लिए है, एयर क्वालिटी मॉनिटरिंग है। देखो बीम्स दिया हुआ है। अब बीम्स में अगर आप सोचो, पहला ऑप्शन जो दिया है इको लेबल फॉर बीचेस। अब देखो बीच है बी ए सी एच, अब इसके शुरू वाले अगर अपन तीन अक्षर काट लें बी ई ए, ठीक है, तो हमें थोड़ा सा अंदाज़ा हो जाता है कि हमारा ऑप्शन जो है वो सही होगा पहला वाला। ये बीच मैनेजमेंट सर्विस के अंतर्गत आता है और मिनिस्ट्री ने एक प्रोग्राम लॉन्च किया हुआ है I C Z M, integrated coastal zonal management. इसमें यही होता है कि भाई बीच जो भी हैं हमारे, जो भी समुद्र के किनारे हैं वहाँ पे क्लीनिंग हो, वहाँ का एनवायरनमेंट बेटर हो, वाटर क्वालिटी अच्छी हो, वहाँ पे सस्टेनेबल डेवलपमेंट हो, कोस्टल इकोसिस्टम है उसको कंजर्व किया जाए, ये सारी चीज़ें इसके अंतर्गत आती हैं। अपना प्रज्ञान होने वाला है, Pragyan two all India mock. आप D P P dot only I S dot in पर जाके अपने आप को रजिस्टर भी कर सकते हैं और साथ साथ में आप ऐप ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा गूगल प्ले स्टोर से, डेडिकेटेड Prelims प्रोग्राम के नाम से डीपीपी से, तो वहाँ आप इजीली इस टेस्ट को दे सकते हैं। 4 अप्रैल 2021, समय सुबह 10 बजे, हिंदी में अवेलेबल रहेगा। फीस कुछ भी नहीं रखी गई है, कम्प्लीटली निःशुल्क है, ठीक है। और आपको ऑल India जीएस मॉक मिले, जीएस के टेस्ट से वो क्या बोलते हैं इसको, ऑल इंडिया आपको रैंक भी मिलेगी और लास्ट में आप जो है इसकी PDF भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं। ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट 1923 के बारे में दिया हुआ है। पहला दिया है कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट सीक्रेट होंगे, इस बारे में डिसीजन जो है वो सुप्रीम कोर्ट लेगी, ठीक है। दूसरा बोला है कि मान लीजिए कभी ऐसा हो जाता है कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आरटीआई इन दोनों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है कि कौन सा जो है वो प्रिवेल करेगा, तो जनरली क्या होता है कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट जो है वो प्रिवेल करेगा, ठीक है। अब देखो इस क्वेश्चन को समझने के लिए हमें थोड़ा सा पता होना चाहिए इसके बारे में डिटेल्ड जानकारी। अगर डिटेल्ड जानकारी नहीं होगी तो इसको हम तुक्का मार के सही नहीं कर सकते हैं इस क्वेश्चन को। देखो पहला स्टेटमेंट ना इनकरेक्ट है। रीज़न ये है कि क्योंकि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट है, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट है तो गवर्नमेंट डिसाइड करेगी कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स होंगे जो कि सीक्रेट रहेंगे, ठीक है। मान लो कि आप किसी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन के अंदर आप काम कर रहे हैं और आपके पास उन्होंने आपको एक कंप्यूटर दिया हुआ है जिसका आपके पास पासवर्ड है और आप क्या करते हो, पासवर्ड आके अपने दोस्त को बताते हो, अरे मैं तो वहाँ मतलब बहुत इंपॉर्टेंट टास्क कर रहा हूँ और मेरे कंप्यूटर का पासवर्ड ये है, तो कोई हैक कर सकता है ना। तो ये इस तरीके की चीज़ें जो हैं वो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के अंदर आती है और ये अंग्रेज़ों के टाइम में कानून बना था, ठीक है। क्वेश्चन इस हमारा सेकंड स्टेटमेंट है वो भी इनकरेक्ट है। देखो रीज़न क्या होता है, आरटीआई एक्ट के अंदर बात की गई है कि हमेशा ही क्या होगा, आरटीआई जो है वो ओएसए के ऊपर प्रिवेल करेगा। मतलब कभी ऐसा कन्फ्लिक्ट हो जाए कि भाई किसी ने जानकारी मांगी हो तो सरकारी दफ्तर है ये बोल के उस आरटीआई रिक्वेस्ट को टर्न डाउन नहीं कर सकता है कि भाई ये इन्फॉर्मेशन तो जो है वो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के अंदर प्रोटेक्ट की गई है। बट इसमें ये है कि सरकार के पास एक बड़ा हथियार क्या है, सरकार के पास बड़ा हथियार जो है वो है कि सेक्शन 8 है हमारे आरटीआई के अंदर, उसमें बात की गई है कि कई बार कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशंस होती हैं जो अगर हम दे देंगे, जो अगर डिस्क्लोज कर देंगे तो देश की सिक्योरिटी, सोवरेनिटी, इंटीग्रिटी ये सब पे बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट हो सकता है। तो बहुत सारे केसेस ऐसे हैं जिसमें आरटीआई की अगर रिक्वेस्ट है उनको टर्न डाउन कर दिया जाता है सेक्शन 8 बोल के कि भाई यहाँ सेक्शन 8 के अंदर हम अलाउ नहीं कर रहे हैं ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर 2 हो गया। क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं, ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन के बारे में दिया है। इसमें बोला है कि कोई बीच, कोई मरीना, कोई सस्टेनेबल बोटिंग टूरिज्म ऑपरेटर, ठीक है, वो सब क्या है कि इस ब्लू फ्लैग के जरिए अपने आप को सर्टिफाई करवा सकते हैं। दूसरा बोला है कि ये प्रोग्राम जो है वो यूएनईपी ने चालू कर रखा है। देखो ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था, तो आपको पता होगा कि इसमें बीच है या जो मरीनाज हैं इन सबको एक सर्टिफाइड किया जाता है, इनको एक टैग दिया जाता है, ठीक है। और इस प्रोग्राम को यूएनईपी नहीं चलाता है। इस प्रोग्राम को कौन चलाता है? इस प्रोग्राम को एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है the foundation for environmental organisation, ये कोपनहेगन डेनमार्क के अंदर बेस्ड है, ठीक है। तो होता क्या है कि देखो इस ऑर्गेनाइजेशन ने कुछ क्राइटेरियाज रखे हैं, कोई भी अगर बीच अगर इन क्राइटेरियाज को, इन स्टैंडर्ड्स को फुलफिल करता है तो उसको वो ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन मिल जाएगा। जैसे कुछ मेजर क्राइटेरिया हैं कि environmental education, bathing water quality, ठीक है, environmental management and conservation, safety services. मतलब मान लीजिए कोई बीच है, वहाँ पे काफ़ी सारे सिक्योरिटी कैमराज, सीसीटीवी कैमराज लगाए हुए हैं, वहाँ की वाटर क्वालिटी जो है वो बाथिंग वाटर क्वालिटी है। यहाँ पे आप देखना ड्रिंकिंग वाटर क्वालिटी नहीं है, थोड़ा कंफ्यूज प्लीज़ मत होना आप, बाथिंग वाटर यहाँ पे क्वालिटी है, ठीक है। तो भारत के भी कई सारे ऐसे बीच हैं जिनको ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन मिला हुआ है। देखिए ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन का मतलब बेसिकली यही होता है, अगर हमें पता हो कि किसी आ, बीच को ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन मिला हुआ है तो हम ये मानते हैं कि भाई ये अच्छा बीच है, यहाँ पे साफ़ सफाई और बाकी सब चीज़ें जो अच्छी है। क्वेश्चन नंबर 4 देखिए, national survey and mapping organisation के बारे में दिया हुआ है, यानी कि बेसिकली अगर बात करें तो सर्वे ऑफ India के बारे में बात की जा रही है। दूसरा बोला है कि ये भारत का सबसे पुराना साइंटिफिक डिपार्टमेंट है। दूसरा बोला है कि ये मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस के अंदर आता है। दूसरा बोला है कि भारत के अंदर जो भी जियोग्राफिकल फीचर्स हैं, मतलब कोई नदी है, कोई चट्टान है या कोई पर्वत है, पर्वत के ऊपर जो है, पर्वत के मतलब जो माउंटेन सिस्टम है, ये सारे जितने भी जियोग्राफिकल फीचर्स हैं इनके नामकरण की जिम्मेदारी जो है वो सर्वे ऑफ India के ऊपर है। देखो दूसरा स्टेटमेंट गलत है। क्या है गलत इसलिए है कि organisation ministry of earth sciences के अंदर नहीं आती है। This organisation comes under the ministry of science and technology. तो हमारा option number B and option number D incorrect हो गया। पहला और तीसरा बचा। भारत की सबसे पुरानी ऑर्गेनाइजेशन है और जितने भी हमारे यहाँ पे जियोग्राफिकल फीचर्स हैं उनका नामकरण की जो जिम्मेदारी है वो किसकी है, इस सर्वे ऑफ India की है। तो हमारा कौन सा स्टेटमेंट सही हो गया, हमारा ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही हो गया। सत्रह सौ सड़सठ के अंदर इसको किया गया था एस्टेब्लिश, देहरादून उत्तराखंड के अंदर इसका आ, वो है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पाँच दिया है, द कोड ऑफ कंडक्ट और जेद्दा अमेंडमेंट रिसेंटली India ने ज्वाइन किया था एज एन ऑब्जर्वर। तो ये कोड ऑफ कंडक्ट या जेद्दा अमेंडमेंट क्या है, कोई डिप्लोमेटिक एंड काउंसलर एक्सेस से रिलेटेड है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट है मिसाइल से, इन्वेस्टमेंट है अफ्रीका के अंदर, repression of piracy against the ships, ठीक है। तो वो डिप्लोमेट और काउंसलर से रिलेटेड जो है वो वियना कन्वेंशन जनरली न्यूज़ में रहता है, और इंपोर्ट एक्सपोर्ट जो है वो एम टी सी आर होता है मिसाइल वाला, ठीक है। अफ्रीका के अंदर अगर कोई इन्वेस्टमेंट है तो उसके लिए कोई ऐसा कन्वेंशन कोई है नहीं, बट ये जेद्दा कन्वेंशन या कोड ऑफ कंडक्ट तो बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था। तो ऑब्वियस ये बात है कि अगर आपने कोई भी करंट अफेयर फॉलो किया होगा तो आपको पता होगा कि ये repression of the piracy against the ships है, ठीक है। होता क्या है कि ये जो रीजन है जिसको आप रेड एरिया में देख रहे हो, यमन, ओमान, सऊदी अरेबिया, और यहाँ पे देखो आप ये सुएज कनाल जो है, यानी कि पनामा नहर, पनामा जो कनाल है उसको, ठीक है। ये तो सुएज कनाल में क्या है कि बहुत ज़्यादा ट्रैफिक रहता है, बहुत ज़्यादा शिप्स जाती हैं, तो यहाँ पे ये सोमालिया, जिबोती, यहाँ के पायरेट्स क्या करते हैं, शिप्स को जो है वो हाईजैक कर लेते हैं और फिर रैंसम मांगते हैं, ठीक है। ये मोजाम्बिक हो गया, Mozambique channel, Madagascar, South Africa, Tanzania, Kenya. तो ये रीज़न जो है वो काफ़ी मतलब पायरेसी से बहुत ज़्यादा ये प्रोन है, यहाँ पे मतलब काफ़ी सारे चांसेस, बहुत ज़्यादा चांसेस रहते हैं कि पायरेसी वगैरह होने के, तो ये सारी चीज़ें हैं। तो ये जिबोटी कोड ऑफ कंडक्ट है वो India ने रिसेंटली अभी एज एन ऑब्जर्वर जो है वो ज्वाइन किया है। और यहाँ पे देखिए इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन के बारे में भी आपको नेट से थोड़ा सा पढ़ लेना है, क्योंकि ये भी एक आ, काम की हमारे एजेंसी है। कल आपसे पूछा गया था कि एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे ट्रॉपिक लेवल में जाने में कितनी परसेंट एनर्जी जो है वो ट्रांसफ़र होती है, तो जनरली टेन परसेंट के अप्रॉक्स जो एनर्जी है वो ट्रांसफ़र होती है। बहुत सारे लोगों ने सही जवाब दिया है, रिद्धि शाही जी ने, अनामिका शुक्ला जी ने, आज़ाद सिंह जी ने हिंदी में जवाब दिया है, और विशाल शर्मा जी ने दस पर ये भी अच्छा जवाब दिया है। सबसे जो बेहतरीन जवाब है वो सोनल जी का, इन्होंने काफ़ी आ, मतलब डिटेल में लिखा है। इन्होंने लिखा है कि भाई शेर जो है वो लोमड़ी को नहीं खाता है, जबकि वो हिरण यानी कि डियर को खा लेता है। तो हालांकि इन्होंने साइंटिफिक बताया है, बट जनरली जब मैं स्कूल में था तो यही सुनते थे कि शेर जो है वो लोमड़ी को इसलिए नहीं खाता है कि लोमड़ी यानी कि फॉक्स जो है वो शेर की मदद करता है अपनी राजा सत्ता चलाने के लिए। बट जब भी फॉक्स यानी कि लोमड़ी को लगता है कि अब शेर बूढ़ा हो गया है तो लोमड़ी जो है उस शेर को मरवा देती है या मार देती है और ख़ुद जो है वो शासन करने लग जाती है। इसके अलावा प्रीति मिश्रा जी ने, एल बी एस ने, एटीट्यूड जी ने, अनुराधा मोहन जी ने, चंद्रेश पाठक जी ने, गोगाराम जाखड़ जी ने, श्वेता मीणा जी ने, इन सभी लोगों ने भी बहुत सही आंसर दिए हैं। आज आपको ये बताना है कि हॉर्न ऑफ अफ्रीका में कितनी कंट्रीज़ हैं और उनके नाम आपको बताने हैं। हॉर्न ऑफ अफ्रीका जो कि जिसको जो कि हम जनरली बोलते हैं अफ्रीका का वो सींग वाले, ठीक है। तो यहाँ पे आप मैप भी देख सकते हो, ये मैप है और ये हमारा हॉर्न ऑफ अफ्रीका है, ठीक है। यहाँ पे ये रीज़न। आज आपकी परफॉर्मेंस कैसी रही आप ज़रूर बताइएगा, कितने सही हुए कितने गलत।